मापतन प्रादिकारण विदेख 2020 इसका समर्थन करने के लिए आज मैं सदन में बोल रही हूँ अधनी अध्यक्ष जी हमारा देश एक विप कल्प है यानि कि हमारे देश की तीनों बॉर्डर पे समुद्र है और एक बॉर्डर पे लेंड है यानि कि हिमाले परवत है ये समुद्री किनारा का सही तरह से उप्योग हमारे पूर्व जोनों भी किया था हमारे मानी मंत्री जी ने अभी बताया कि पूर्व में भी यानि कि इत्यास साक्षी है कि हमारा देश का कारोबार विदशों के साथ उस टाइम में भी समुद्री व्यापार से होता था और उसी टाइम हमारा देश सोने की चिडिया कहा जाता था लेकिन जैसे की बताया गया हमारे देश पर विदेशी आक्रमन होते रहे हम गुलामी की स्थीती में आ गये और हमारे यह जो पोट या तो हमारा जो यह समुद्री व्यापार था उन पे बहुत ही गंबीर असर पड़ा और दीरे दीरे हमारे पोट यह द्वस्त होते रहे नाश होते रहे और ऐसी तरह हमारा देश गुलामी की अवस्था में आ गया फिर से हम आजाद हुए सर और हमारा देश आजादी की हवा में यह हमारे पोट भी सारा हमारा इंफरेस्ट्रक्चर पुरा देश एक गति करने लगा हमारा डेवलोपमेंट होने लगा और सबसे ज्यादा तो हमारे मानिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र भाई मोदी साहब ने जब से देश की धूरा संबाली तब से मुझे लगता है कि आफत को भी कैसे आउसर में प्रधान मंत्री श्री ने दिखाया मैं एक छोटा सा एक्जामपल देना चाहती हूँ सर कि हमारे गुजरात में कच्छ में जहां सौल्ट का जो पूरा दरिया किनारा बंजर जमिन थी किसी ने भी सोचा नहीं होगा कि एक सौल्ट का जो पूरा बंजर लेंड पड़ा है उसको दुनिया के सामने वाइट डेजर्ट के नाम रखके रख दिया और आज हम देख रहे हैं कि पूरी देश और दुनिया से वहां से टूरिस्ट आ रहे हैं और हमारा कच्छ नहीं बल्कि हमारा गुजरात की डेवलोप्मेंट गुजरात की एकोनोमी में भी कितना फरक पड़ा है सार वैसे तो लयुज्ग बहाओनगर से आती हूं और हमारा भाओनगर और मेरी कॉनसिटंसी पूरी कोस्टल है इत्यास साक्षी है कि हमारा गोगा बंदर जो है वो वहां से बहुत बड़ा कारोबार होता था और हमारी गुजराती में एक कहवत भी है लंका नी लाड़ी और गोगा नो वर यानि कि मतलब कि हमारा सामुदरिक सबंध कितने अच्छे थे और हमारा व्यापर कैसे चल रहा था ये कहवत से हम सोच सकते हैं यही गोगा बंदर में आज हमारे मानी प्रदान मंतरी स्री नरेंदर भाई मोदी जी का जो विजन था गोगा दहेज रोरो पेरी और रोरो पेक सर्विस भी चालू होई है इससे हमारे भावनगर का ही डेवलोपमेंट नहीं पुरा है हमारे सौवराष्ट का डेवलोपमें आते है और पिछले सेशन में ही मानी मंतरी जी एक बिल लेके आये थे हंकोंग कन्वेंशन का और हंकोंग कन्वेंशन का बिल पास होने के बाद जो थोड़े बहुत जाज हमारे यहां नहीं आ रहे थे वो भी अब आने लगेंगे और आगे पांच साल में हमारा ये अलंग स डिस्टिक्क की लाइफलाइन अलोंग से ब्रेकिंग यार है सर अमारा भावनगर में भी दो पॉट है एक अल्ड पॉट है और नूख भी है एक सदन के सामने आज खुले दिल से एक बात में रखना चाहती हूँ कि हमारे भावनगर की लोगों ने एक डिमांड रखी थी कि हमारा भावनगर का जो पॉट है उनके लिए कुछ किया जाए डेवलोप्मेंट किया जाए बहुत कारगोट वहाँ एंडल होता है लेकिन कुछ डेवलोप्मेंट किया जाए लेकिन हमारे कल्पना में भी नहीं थी कि हमारे मानी मंत्री जी हमारी सेंटर गवर्मेंट और हमारी गुजरत गवर्मेंट में गवर्मेंट ने आज एक देश का सबसे पहला सी एनजी पॉट दो हजार करोड रुप्या का भावनगर में स्थापित करने का सोच लिया है, और टुक समय में ही वो चालू करने के सद दो मिनिट, जी जी ये होने वाला है, तो हजारों की संख्या में हमारे भावनगर के लिए रोजगार भी बड़ेगा और बहुत बड़ा व्यापार भी यहां से होने वाला है, सर मैं आज जब मुझे बोलने का मोका मिला है तो मैं कुछ डिमांड भी रख रही हूँ आज हमारे सरकार के सामने कि हमारा जो भावनगर का न्यू पॉर्ट है उनमें ड्रेजिंग की बहुत बड़ी समस्या रहती है तो बार-बार उनकी ड्रेजिंग किया जाएं जिससे हमार पॉर्ट और हमारा जो ट्रांस्पोर्टेशन है वहां से वह अच्छी तरह से हो सके हमारे महाराज ने जो लोग गेट का नवीनी करन किया था उसका भी नवीनी करन करने की अब बहुत ही जरूरत है हमारे मानी प्रदान मंत्री जी का जो ड्रेम प्रोजेक्ट था गोगा द और गोगा की मुंबई से भी एक करोरो फेरी शुरू की जाए एक हमारा बहुत ही पुराना बंदर है फिश्रिश के लिए सर्टान पर बंदर उनका भी अगर हम डेवलोप्मेंट कर सके तो फिश्रिश के लिए बहुत अच्छा रहेगा हमारे एक कंपनी आलकोक एसडाउन सर वहां चोटे मोटे जाँच तो बनते थे लेकिन नेवी के जाँच भी बंते थे लेकिन किसी नकिसी कारणुसर अब ये बंद हो गया है मुझे लगता है अब तो एसटर्ट गवर्रमेंट ने एंड ऊवर कर लिया है लेकिन आलकोके एसडाउन भी फिर से कार्यरत होए करपया संक्षेव में बोलियेगा समय कम सब 3 मिट 3-4 मिट